इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज जीतने के बाद भारतीय टेस्ट क्रिकेटर्स के लिए खुशखबरी आई है। BCCI ने टेस्ट क्रिकेटरों के लिए एक इंसेंटिव योजना की घोषणा कर दी है। ये घोषणा BCCI के सचिव जय शाह ने एक्स पर की है। इसके तहत अब टेस्ट खेलने वाले खिलाड़ियों को कितना इंसेंटिव मिलेगा और उसके लिए क्या कंडीशंस रखी गई हैं, उन पर हमारी चर्चा होगी। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज बाइस्कोप और मैं हूं राकेश रंजन। टेस्ट क्रिकेटरों पर अब पैसों की बारिश होने वाली है। हाल के दिनों में यह देखा गया था कि IPL की वजह से बहुत सारे भारतीय खिलाड़ी रेड बॉल क्रिकेट को इग्नोर कर रहे हैं, टेस्ट क्रिकेट को इग्नोर कर रहे हैं। लेकिन अब BCCI ने वो योजना जारी कर दी है जिसके तहत टेस्ट खेलने वाले खिलाड़ियों के ऊपर पैसों की बारिश होगी। कैसे होगी बारिश ये बता दूं, लेकिन उससे पहले जो जय शाह ने ट्वीट किया है वो आपको बता देता हूं। जय शाह ने ट्वीट किया है कि मुझे भारत की मेंस टेस्ट टीम के खिलाड़ियों के लिए बहुत खुशी हो रही है एक test cricket incentive scheme शुरू करते हुए। उन्होंने कहा कि इसका जो उद्देश्य है वो भी वो बताते हैं और कहते हैं कि इसका उद्देश्य हमारे सम्मानित एथलीटों को वित्तीय विकास और स्थिरता प्रदान करना है। और एक अच्छी बात यह है कि ये जो इंसेंटिव स्कीम है वो 2022-23 सीजन से ही शुरू होने जा रही है। और ये जो इसको आप कहते हैं टेस्ट क्रिकेट प्रोत्साहन योजना भी जो है इसको कहा जा रहा है। और इसमें जो मौजूदा फी है 15 लाख रुपए प्रति टेस्ट मैच, ये तो मिलेगा ही, इसके अतिरिक्त जो है इंसेंटिव भी खिलाड़ियों को दिया जाएगा। अब सवाल उठता है कि कितना इंसेंटिव दिया जाएगा, इसके लिए क्या शर्तें रखी गई हैं। तो आपको बता दूं कि एक मानक माना गया है 9 टेस्ट मैच का, और कहा गया है कि जो भी खिलाड़ी एक सीजन में 75% से ज्यादा मैच खेलते हैं उन्हें 45 लाख रुपए प्रति मैच मिलेंगे। ये इंसेंटिव की बात हो रही है। और जो खिलाड़ी ये जो प्लेइंग 11 में रहेंगे और जो प्लेइंग 11 से बाहर रहेंगे उन्हें बाईस लाख पचास हजार प्रति मैच का इंसेंटिव जो है वो मिलेगा। इसके बाद एक और बात कही गई है कि जो 50% से ज्यादा मैच खेलते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि 9 टेस्ट मैच है एक सीजन में भारतीय टीम खेलती है, तो अगर कोई खिलाड़ी 5 टेस्ट मैच जो है खेलता है तो उसे कितना इंसेंटिव मिलेगा, तो उसे जो है 30 लाख रुपए प्रति टेस्ट मैच का इंसेंटिव मिलेगा। और जो खिलाड़ी प्लेइंग 11 से बाहर रहेंगे उन्हें 15 लाख रुपए का इंसेंटिव मिलेगा। लेकिन जो खिलाड़ी 50% से कम टेस्ट मैच खेलते हैं, मतलब कि मान लीजिए कि 9 टेस्ट मैच है और कोई खिलाड़ी 4 टेस्ट मैच खेलते हैं या उससे कम टेस्ट मैच खेलते हैं, तो उन्हें कोई इंसेंटिव नहीं दी जाएगी। उन्हें जो मैच फीस है 15 लाख रुपए प्रति मैच वही मिलेगा। तो अब देखिए, ये हाल के दिनों में देखा गया था और ईशान किशन, श्रेयस अय्यर को लेकर इस तरह की बातें भी हुई थी कि ये रेड बॉल क्रिकेट को, डोमेस्टिक क्रिकेट को इग्नोर कर रहे हैं, इस वजह से टेस्ट क्रिकेट पर भी उनका ध्यान नहीं है। तो इन चीजों को देखते हुए अब जो है, जहां IPL में खिलाड़ियों को लगता है कि वो करोड़ों रुपए कमा लेते हैं, 8-10 करोड़ रुपए जो है वो 2 महीने में कमा लेते हैं, तो अब टेस्ट क्रिकेटर भी जो है उनके पास भी पैसे का जो अमाउंट है, जो उसकी मात्रा है वो ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि अगर आप सारे टेस्ट मैच खेलते हैं तो आप 7 करोड़ से 8 करोड़ रुपए जो है वो टेस्ट मैच खेलकर भी हासिल कर सकते हैं, अर्जित कर सकते हैं। तो BCCI का ये एक ऐतिहासिक फैसला है और इस फैसले का स्वागत होना चाहिए। और निश्चित तौर पर BCCI ने टेस्ट क्रिकेट के महत्व को समझा है और साथ ही साथ खिलाड़ियों के की जो आप कहते हैं कि आर्थिक जो उनकी चिंताएं हैं उसको भी दूर करने का प्रयास किया है कि अब जो है क्रिकेटर्स जो है न सिर्फ व्हाइट बॉल क्रिकेट खेलना चाहें, बल्कि अगर वो रेड बॉल क्रिकेट भी खेलते हैं तो उन्हें जो है पर्याप्त पैसे मिलेंगे। तो अभी आपके लिए सूचना ये कि इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज जीतने के बाद BCCI के सचिव जय शाह ने खिलाड़ियों के लिए, मतलब कि टेस्ट क्रिकेटर्स के लिए एक नई योजना की शुरुआत की है, जो कि एक इंसेंटिव स्कीम है, टेस्ट क्रिकेटर्स इंसेंटिव स्कीम। और उससे जो अब टेस्ट खेलने वाले खिलाड़ी हैं उन्हें भी पर्याप्त मात्रा में जो है वो आर्थिक जो आप कह सकते हैं अर्जन हो सकेगा। अभी के लिए इतना ही, इजाजत दें, नमस्कार।